श्री राम जय हनुमान। ओम श्री हनुमंते नमः। हनुमान जी का आशीर्वाद सदा आप पर बना रहे। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपका भाग्य उदय हो, जीवन में सुख समृद्धि सौभाग्य बढ़े, आपका कल्याण हो। निश्चय प्रेम प्रतीत ते विनय करे सम्मान, तेहि के कारण सकल शुभ सिद्ध करें हनुमान। हनुमान जी आपको भाग्यशाली बनाएं, संकट से रक्षा करो। हे महावीर हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान। जय हनुमान, जय जय हनुमान। तुला राशि वालों, आज श्रवण नक्षत्र, व्यतिपात योग, शनि और चंद्रमा का प्रभाव, राहु की छाया, बृहस्पति मंगल शुक्र की दृष्टि। व्यतिपात योग श्रवण नक्षत्र में ज्योतिष गणना के अनुसार तुला राशि के स्त्री पुरुष आज अमावस्या तिथि, कृष्ण पक्ष की माघ माह, शनि और चंद्रमा का प्रभाव। शनि का नाम सुनते आपके मन में थोड़ी घबराहट अवश्य आ गई होगी कि शनि का प्रभाव है तो कुछ अनिष्ट होगा। पर तुला राशि वालों, आज श्रवण नक्षत्र का शनि आपके लिए बड़ा शुभ है, क्योंकि इस समय शनि का नवांश गोचर भी श्रवण नक्षत्र में हो रहा है। श्रवण नक्षत्र में जब शनि का गोचर होता है तो शनि बड़ा प्रबल हो जाता है। जब शनि प्रबल होता है तो शनि जिस घर में गोचर करता है उसके अनुसार आपको परिणाम देता है। इस समय तुला राशि वालों के लिए शनि का गोचर सुख स्थान में है। आपके लिए शनि शुभ होता है, क्योंकि शनि आपकी कुंडली के चौथे घर का स्वामी है और भाग्य से आज शनि आपकी कुंडली के चौथे घर में ही गोचर कर रहा है, जबकि आपकी कुंडली के धन स्थान में केतु बैठा है और राहु अष्टम भाव में, शुक्र और मंगल पराक्रम स्थान में यानी आपकी कुंडली के तीसरे घर में गोचर कर रहा है और बृहस्पति पंचम भाव में। जब राहु अष्टम भाव में गोचर करता है और शुक्र पराक्रम भाव में रहता है और चंद्रमा बुध के साथ सुख स्थान में गोचर करता है, तो ऐसे समय में आपके जीवन में दो महत्वपूर्ण काम होती है। पहला तो किसी स्त्री से आपको सुख मिलता है, दूसरा अचानक कोई ऐसी घटना घटती है जिसका आप पहले अंदाज नहीं लगाए थे, यानी जीवन में कभी-कभी कुछ उलटफेर हो जाता है।
उलटफेर का नाम सुनते, उतार चढ़ाव का नाम सुनते मन में घबराहट और चिंता होती है, पर आज आपके लिए ये जो उलट पुलट होगा, उतार चढ़ाव होगा, कहीं ना कहीं आपको फायदा देगा, क्योंकि आज चार ग्रह आपके सुख स्थान में गोचर कर रहा है। चंद्रमा, सूर्य और बुध, साथ में शनि। अब शनि और बुध मित्र ग्रह है। दूसरी ओर बुध चंद्रमा मित्र ग्रह है, सूर्य भी बुध का मित्र है। तो आज चार ग्रह आपके सुख स्थान में गोचर कर रहे हैं। अब चारों ग्रह की विशेषता अलग-अलग है। आपकी कुंडली के लाभ स्थान का स्वामी सूर्य है, जबकि आपकी कुंडली के पराक्रम स्थान का स्वामी चंद्रमा और आपकी कुंडली के भाग्य स्थान का स्वामी बुध और सुख स्थान का स्वामी शनि। यानी आप जो कर्म करते हैं, पराक्रम करते हैं, उसका स्वामी चंद्रमा किसका मित्र है? तो बुध का, सूर्य का। बुध आपके भाग्य स्थान का स्वामी है, सूर्य आपके लाभ स्थान का स्वामी है। शनि किसका मित्र है? तो बुध का, भाग्य स्थान के स्वामी का, सुख स्थान का स्वामी शनि है। तो आप चार ग्रह, जिसको चतुर्ग्रही योग कहते हैं, ऐसा योग बार-बार नहीं बनता। कभी-कभी जीवन में ऐसे योग बनते हैं जो आपके लिए बड़ा शुभ होता है। लाभ, कर्म, भाग्य और सुख जब सब एक साथ मिल जाता है तो आपके जीवन में बड़े बदलाव होते हैं। पर बदलाव तभी होते हैं जब आप परिश्रम करते हैं, मेहनत करते हैं, क्योंकि शनि कर्म का स्वामी है। जब आप कर्म करेंगे तभी सुख स्थान में बैठा भाग्य आपका साथ देगा, तभी सुख स्थान में बैठा सूर्य आपको लाभ देगा। पर आप कर्म क्यों करेंगे? क्योंकि आज शनि का नवांश श्रवण नक्षत्र में चंद्रमा के प्रभाव से प्रभावित है, जो आपके अंदर साहस ऊर्जा देगा, जो आपके अंदर जुनून पैदा करेगा कुछ करने की। अगर सच में आप योद्धा हैं, सच में अपने जीवन में कुछ पाना चाहते हैं, आपके अंदर ताकत है, हिम्मत है, तो आप कर्म करेंगे। जब कर्म करेंगे तो शुक्र और मंगल जो पराक्रम स्थान में गोचर कर रहा है, जिसकी दृष्टि आपके भाग्य स्थान पर है और भाग्य स्थान का स्वामी सुख स्थान में बैठा है और पंचम भाव में बृहस्पति है तो अष्टम में राहु और द्वितीय भाव में केतु है। अब राहु केतु शनि के अनुचर ग्रह होते हैं। शनि जैसा प्रभाव डालता है, राहु और केतु उसी करवट बैठते हैं। तो आज का शनि आपके जीवन में सुख समृद्धि और उन्नति का योग लेकर आया है, जिससे आपके जीवन में बहुत कुछ बदलेगा। ये बदलाव अभी तो आपको पता नहीं चलेगा, लेकिन जो घटना घटेगी इसका असर आपको देखने को अवश्य मिलेगा। तो बेहतर यही है कि आज आप मेहनत करें, परिश्रम करें, फिर देखें आपके जीवन में कितने बड़े बदलाव आते हैं। सब कुछ आप प्राप्त कर सकते हैं। जो आपको असंभव लगता है उसे आप संभव बना सकते हैं, क्योंकि तुला राशि वालों के लिए शनि और मंगल का प्रभाव यानी कर्म और सुख दोनों का प्रभाव आज प्राप्त होगा। श्रवण नक्षत्र है, बृहस्पति मंगल शुक्र की दृष्टि है। मंगल और बृहस्पति, जब चंद्रमा बलवान होता है तो मंगल और बृहस्पति भी अच्छे परिणाम देते हैं और शुक्र आपके लग्न का स्वामी है, जो आपके व्यवहार, आपका व्यक्तित्व, आपके जीवन में जो सुख समृद्धि है वो आपको मिलता है। लेकिन मंगल साहस देता है, ऊर्जा देता है, बृहस्पति जीवन को एक नई दिशा देता है। तो तुला राशि वालों, आज आप खुशी मन से काम करें, प्रसन्न होकर काम करें, क्योंकि आज आपके जीवन में बड़ी खुशखबरी भी मिलेगी, धन का लाभ भी होगा, उन्नति तरक्की भी होगी, सौभाग्य सुख की प्राप्ति भी होगी। यानी आज का दिन आपके लिए बेहतर और सुंदर योग बना रहा है। अपने जीवन में कुछ पाना चाहते हैं तो उसे पाने का प्रयास करें, मेहनत करें। जो लोग नौकरी की तलाश कर रहे हैं, कोशिश करें कि आज के दिन आप ज़्यादा प्रयास करें तो आपके प्रयास भी सफल होंगे और आपके जीवन में नया नया अवसर भी मिलेगा। किसी नए काम की प्रारंभ भी आप करेंगे और जीवन में संतुष्टि का भाव उत्पन्न होगा। कामयाबी, सफलता और स्त्री का सुख, स्त्री का भोग आपके जीवन में खुशियों को बढ़ाएगा। यानी आज दाम्पत्य जीवन में भरपूर खुशियां होगी। आज आपके लिए समय बढ़ चढ़कर आगे बढ़ने का समय है। अपने हौसला, अपने हिम्मत से आगे की तरफ कदम बढ़ाएं। जीवन में आप जरूर सफल होंगे, ऐसा मेरा विश्वास है। और ग्रहों की दशा भी ऐसा ही संकेत आपकी कुंडली पर बना रहा है। पर आज कुछ बातों का आपको ध्यान रखना होगा। आज का राहु काल तीन बजकर अट्ठारह मिनट से चार बजकर उनचालीस मिनट, यानी राहु काल के दौरान किसी भी शुभ काम का श्री गणेश ना करें। शनि और चंद्रमा का प्रभाव है, अमावस्या तिथि, श्रवण नक्षत्र, व्यतिपात योग है। तो आज आप उत्तर दिशा की तरफ से दिन की शुरुआत ना करें। आप कोशिश करें जब दिन की शुरुआत होती है तो पहला कदम उत्तर दिशा की तरफ से ना बढ़ाएं। बाकी सब कुछ अच्छा है। आज आपके लिए लकी नंबर जो है वो एट है, क्योंकि शनि और चंद्रमा का तो प्रभाव है, साथ में मंगल, शुक्र और बृहस्पति की दृष्टि भी है, राहु की छाया भी है और अमावस्या तिथि भी है। आपके लिए लकी कलर नीला होगा। और आपके लिए जो शुभ समय है भाग्य उदय का, वो अमृत काल दस बजकर अट्ठारह मिनट के बाद आरंभ हो जाएगा। आपके जीवन में परिवर्तन आरंभ हो जाएगा। अब आप पर निर्भर करता है कि आप कितना परिश्रम करते हैं और कितना कुछ पाते हैं। आज आपके परिवार में भी खुशियां बढ़ेगी, सौभाग्य लाभ का योग है, उन्नति तरक्की का योग है, धन समृद्धि से आप परिपूर्ण होंगे और आपके जीवन में प्यार का भी सुख मिलेगा, परिवार का भी सुख मिलेगा। यानी आज समय आपके लिए अच्छा है, जो आपके जीवन में भाग्य वृद्धि करेगा, पराक्रम से जीवन में सफलता खुशखबरी प्राप्त करेंगे, मेहनत से भाग्य को चमकाएंगे और जीवन के सुखों का आनंद लेंगे। तो तुला राशि वालों, आप हनुमान जी का दर्शन करें, हनुमान जी की पूजा करें। हनुमान जी के आशीर्वाद में बहुत शक्ति होती है। हनुमान जी का आशीर्वाद आपके बिगड़े काम को बनाता है। हनुमान जी का आशीर्वाद जीवन को एक नई दिशा देता है और हनुमान जी के आशीर्वाद से ही आपके जीवन की रुकावटें दूर होती है, मन में विश्वास बढ़ता है और आपके जीवन में खुशियां बढ़ती है, धन बढ़ता है। तो हनुमान जी का दर्शन करें, शुभ मुहूर्त में अपने काम को करें, राहु काल का ध्यान रखें।
और मेहनत अवश्य करें, क्योंकि पराक्रम से सिद्धि मिलती है, पराक्रम से सुख मिलता है, पराक्रम से धन मिलता है और पराक्रम से ही मान सम्मान बढ़ता है। तो आज श्रवण नक्षत्र में शनि चंद्रमा का प्रभाव, राहु की छाया, बृहस्पति मंगल शुक्र की दृष्टि आपके लिए उत्तम योग बना रहा है, जो आपके भाग्य सौभाग्य को और भी निखारेगा, आपके जीवन में आनंद की अनुभूति लेकर आएगा, खुशियों को बढ़ाएगा और भरपूर सुख और लाभ देगा। तो तुला राशि वालों ग्रहों पर आधारित अपने राशिफल के लिए राशिफल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स में किसी भी देवी देवता का नाम लिखें। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे इसी राशिफल कार्यक्रम में। तब तक के लिए मुझे आज्ञा दें। आपका दिन शुभ हो। जय श्री राम, जय हनुमान, संकट मोचन कृपा निधान, जय हनुमान, जय जय हनुमान, जय श्री राम, जय हनुमान, जय श्री राम, जय हनुमान, जय श्री राम, जय।